पुना से आपके समक्ष सितंबर माह का मिथुन रासी का संपूर्ण राशिपल लेकर प्रस्तुत वाओं कि मिथुन रासी के जात्कों को सितंबर माह में किस प्रकार की परिणाम प्राप्तों होंगे इनका इस माह में कारी छेत्र किस प्रकार का रहेगा कारी छेत्र में किस प परिवार के साथ किस प्रकार के संबंद रहने वाले मिथुन राजिके जात्कों को अगर सुप परिणाम प्राप्तों होने हैं तो इसे यहां और कैसे सुप बनाएं और अगर असुप परिणाम प्राप्तों होने हैं तो इन असुप परिणामों को यहां सुप कैसे करें इस म बेल नोटिविकेशन भी ओन कर लिए तो चलिए शुरुवात करते हैं और जानते हैं मिथुन राशी का सितंबर माह में कारी शेत्र कैसा रहने वाला है पेशेवल लिहाच से मिथुन राशी के लिए सितंबर माह अच्छा साबित होगा आपको अपने करियर में अच्छे परिणाम प्राप्त होंगे ब्योशाय से जुड़े हुए लोगों को भी इस माह में लाप की इस्तिती बनती दिखाई दे रही है नौकरी पेशा लोगों को कारी शेत्र में प्रोमोर्शन मिल सकता है हालाकि कारी का बोज भी आपके उपर बढ़ने वाला है जिसके कारण आपको मांचिक तनाव से गुजनना पड़ेगा कारी शेत्र के किसी कारी को लेकर आपको विदे स्यात्रा पर भी जाना पड़ सकता अगर आपके आर्थिक इस्तिति की बात करें तो सितंबर माहा आपके लिए आर्थिक इस्तिति के लिहाद से सुपसाबित होने वाला है। इस्तिति की बीमारी चली आरी थी तो इस माह में उससे भी आपको छुटकारा मिल सकता है। अंतिम सप्ता में आपके प्रेम में ब्रिद्ध देखते को मिलेगी। साधी सुधा जातकों को भी अपने दामपत्ती जीवन में उतार चड़ाओ का सामना करना पड़ेगा। आपके और आपके जीवन साती के बीज भी विवात की इस्तिति उत्पन नहों सकती है। अगर आपके पारिवारिक जीवन की बात करें तो आपको सितंबर माह में अपने परिवार में छोटे भाई बेहनों से समर्थन और सयोग मिलने वाला है। तो उस विवात का भी इस माह में समाधान हो जाएगा। हलाकि घर के अन्य सदश्यों के साथ विवात के कारण अशांती का माहल घर में उत्पन नहों सकता है। इस माह को सुप करने के लिए गाय को हराचारा खिलाएं। और सितंबर माह में भगवान हनुमान की आरादना करें। तो यह था मिथुन राशिका संपूर्ण सितंबर माह का राशिकां। उम्मीद करता हूँ यह जानकारी आपको पसंद आई होगी। चैनल को आप जरूर सब्सक्राइब कीजिए। साथ ही जान बेल नोटिफिकेशन भी ओन कर लीजिए। जिससे चैनल पर अपलोड होने वाली हर एक वीडियो का नोटिफिकेशन आपके पास सबसे पहले पहुँचे। और कमेंट बॉक्स में आप अपनी राय भी जरूर लिए। धर्निवाद।